प्रदेश में पर्यावरन संरक्षन को लेकर उच्च शिक्षा मंत्री भवर सिंग भाटी ने अनूठी पहल की शुरुवात की है। प्रफेसर वीके सिंग सहित कॉलिज शिक्षा से जुड़े करमचारी मौजूद रहे। पानी बचाओ, बिजली बचाओ, सब को पढ़ाओ और वर्क्स लगाओ। इन चार बातों पर वो हमेशा जोर देते हैं और अभी हम सब लोगों ने कोरोना के समय में ऑक्सीजन की कमी को महसूस किया है। और पेड हमें ऑक्सीजन देते हैं। हम सब लोगों को ये संकल्प लेना चाहिए कि कम से कम एक पोधा हर वेक्ती इस साल लगाए और उस पोधे की देखबाल करें। कल लोगों कोलेज में हमने 101 पोधे लगाए थे। आज राजकी डूंगर महाविद्याले बीकानेर के केंपस में 500 पोधे एक साथ पूरे महाविद्याले परिवार के सभी सिक्सकों ने और विशेश कर NCC के जो हमारे कैड़ेट्स हैं उन्होंने स्वेच्छा से आगे बढ़ करके सेक्डों पोधे NCC के चैड़ेट्स ने लगा हैं और हमारे उत्सिक्षा विबाग का और हमारे कोलेज एजूकेशन का हर साल ये परियास रहता है कि हम ज़्यादा से ज्यादा हमारे कॉलेजेज में, हमारे युनिवर्सिटीज में वरक्सार उपन करें बीकानेर के महाराजा गंगा सिंग विसुविद्याले में भी वहां के गुलपती मौधे ने बड़ी संख्या में वरक्सार उपन करने की एक मुहिम चलाई है जो बहुत जल्दी सुरू होने वाली है और उसमें बड़ी संख्या में महाराजा गंगा सिंग विसुविद्याले के परिसर में भी पोदे लगाए जाएंगे और मैं तो आज आप सब के माध्यम से राजस्तान के मुख्यमंत्री असोग गैलोजी का जो संदेश है जरूरी है हमारे डुंगर कॉलेज के सिक्षकों ने यह पूरी जिम्हेधारी लिए कि जो पेड हम लगाएंगे NCC के विद्यार्थियों ने काये कि हम जो पेड लगा रहे हैं जब तक ये पेड पूरी तरह से बड़ा नहीं हो जाता तब तक उसकी देखवाल करेंगे शनिवार को भी राज के महा विद्यार्ले में 151 पौध ही लगाए गए वहीं डूंगर कॉलेज में विभन प्रजातियों के लगभागा 500 पौधों का व्रिक्षा रोपन किया गया है और इस दौरान उच्च शिक्षा मंत्री ने राश्च्री महत्व के इस कारक्रम में योगदान देने वाले लोगों की सराहना की पंजाब केसु टीवी के लिए बीकानेर से अनंद प्रताप आच्वाड़े की रिपोर्ट